असलाम अलेकुम विवर्स कैसे हैं आप वेलकम टू माई चैनल किचन मुवी आज हम आपके लिए पिन वील्स की रेसिपी लाएं हैं तो चलते हैं डो के इंग्रीडियंट्स की तरफ कुकिंग आयल एक टेबल स्पून नमक एक टी स्पून पानी थोड़ा सा मेदा एक कप कॉ घौन फ्ल्रॉर नमक तराफ कको अपान कांप और कांवर बाद पार सकते हु porta टेएर करें खालेगए हम पानीस की टीज़ां नोट हैं हाख मेर में शसमी नाटो की आपट में हाथ से तुम आच 스डे हुख सबस्दों ननना करें सबस्स्तराइपहु करेंगे लूद सभी देखे कितने इच्छे से मिक्स हो रहा है कि देखे कितना थोड़ा थोड़ा पानी इस्तमाल हो रहा है आपने ज्यादा पानी बिल्कुल नहीं डालना थोड़ा थोड़ा पानी डालके मिक्स करते जाएंगे अब हम इसे मिक्स करते जाएंगे इस्ता थोड़ा थोड़ा पानी इसे हम बिल्कुल जैसे रोटी काटा गुनते हैं वैसे ही त्यार करेंगे लेकिन फोफोद सख्त यह देखें कितना थोड़ा थोड़ा पानी इस्तमाल करते हुए इसको मिक्स कर रही हूँ जब हमारी डो सख्त सी त्यार हो जाएगी तो हम इसे अपने हाथ से थोड़ा सा तोड़ेंगे और चेक कर लेंगे इसकी सख्ती को हमें इतनी सफ्त डो त्यार करनी है कि बिल्कुल भी हमें मेदा इस्तमाल ना करना पड़े खुश तो अब हम चलते हैं अपने स्टफिंग की तरफ आलू एक पाउ धन्या दो खाने के चमड़, सर्दा रंग आदा चाय का चमड़, आयल दो टेबल स्पून, इस्तन अधरक पेस्ट एक टी स्पून, नमक एक टी स्पून, पानी एक से दो टेबल स्पून, हरी मिर्च दो अधर, कुटी लाल मिर्च एक टी स्पून, जीरा एक टी स्पून, पिसी लाल मेर्च एक टी स्पून, अजवायन हाफ टी स्पून, सबसे पहले हम अपने पैन को गरम करेंगे, अब हम इसमें अपना आइल शामिल करतेंगे, आइल जब गरम हो जाए, तो इसमें जीरा शामिल करतेंगे, अब हम इसमें लसन अधरक का पेस्ट शामिल करतेंगे, इसे हम 30 सेकिंड के लिए फ्राई करेंगे खुश्बू आने पर अब हम इसमें बाकी अज़ा शामिल करते हैं हम इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे ताके हमारे मसाले जले नहीं अब हम इसमें अपने आलू शामिल कर देंगे और इसे मिक्स करेंगे आलू को हमने पहले से वोईल करके थोड़ी देर फ्रीज में रखा है ताके यह अच्छे से ग्रेट हो जाएं फिर हमने इसे ग्रेट कर लिए हैं अब हम इसमें जर्दा रंग डालेंगे अब हमने इसमें अपना धनिया और सबस मिर्च को शामिल कर दिया है अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब फ्लेम को अफ करेंगे और इसमें लीमू का रज शामिल करेंगे और इसे मिक्स करके ठंडा होने के लिए रख देंगे अब 30 मिनट्स हो चुके हैं हमारी डो त्यार है बिलकुल अब हम इस पर थोड़ा सा मजीद आइल स्प्रेड करेंगे और इसको ऐसे थोड़ा सा हम रोटी की तरह बना लेंगे अब हम इसे रोल करेंगे और दर्मियान से काटेंगे इसे रोटी के पेड़े की तरह बना लेंगे हम जहां पर बेल रहे हैं वहां पे थोड़ा सा आइल डालेंगे इसे तरह करेंगे अच्छे से औरह अब हम इसे रोटी की तरह से बेल लेंगे के ऐसे हम थोड़ी सी मोटी रोटी जाश्त मोशों की होती है इस तरह से अमिसे बेलते ओए बढ़ाता जाएंगे हम इसे थोड़ी बड़ी सी रोटी को त्यार लेंगे यह देखेए हमारी रोटी अब काफी ठीक तरीकाहे से त्यार ओड़ी है अब हम इसकी स्टॉटिंग कर रहे हैं, हम अपने हमेजे को सारे पे फिला देंगे, देखिए हमने इसे सारे में अच्छे से स्प्रेड कर देना है, कहीं से भी जगा खाली ना रहे, सिर्फ किनारे खाली बचे हैं, अब यह हमने सारे में स्प्रेड कर दिया है, अब हम इसको बिल्कुल एक जैसा करेंगे, यह देखिए हमने बेलन को आईल लगाकर इसके साथ इसे हलका हलका सा रोटी की तरह बेल लेना है, अब हम इसको रोल करेंगे, अब हम अपना पेस त्यार करते हैं, दो चमच मेदे में थोड़ा सा पानी डाल कर, हम इसको पतला सा हमेज़ा त्यार करेंगे, यह देखिए, यह कितना पतला सा हमेज़ा त्यार होगे है हमारा, इसे हम साइडों पे स्प्रेड करेंगे, ताके हमारा रोल अच्छे से बांद हो सकी है, अब हम इसे बंद कर लिए, अब हम इसे हाथ से थोड़ा बढ़ाएंगे, अब इसके साइडों को हम बंद कर देंगे, यह देखिए, अब हम इसे बढ़ाते जाएंगे, अब बिल्कुल एक शार्प नाइप लेकर इसकी मदद से इसे बराबर बराबर पीसिस में काट लें, यह देखिए, यह देखिए, कितना अच्छा सा त्यार हुआ है हमारा बिंडि, यह देखिए, इसकी कटिंग हम बहुत स्लोली करेंगे, वरना यह खराब हो जाएगा, ऐसे ही करते हुए हम सारा काट के रख लेंगे, अब यह बिल्कुल त्यार हो गया है, अब हम चलते हैं इसे फ्राइ कर अब हमारा आइल गरम होके है, यह जो पेस्ट हमने बनाया था, उसी में हम इसे डिप करके आइल में डालते जाएंगे, यह देखिए, हम ऐसे ही अपने सब पिन बिल्स को फ्राइ कर लेंगे, अगर आप चाहें तो इन्हें आप बना कर फ्रीज भी कर सकते हैं, जब भी जरूरत हो तब आप इसे फ्राइ करें और इंजॉई करें, यह देखिए, हमारे बिल्स फ्राइ हो रहे हैं, इन्हें साथ साथ बलगते जाएं, ताकि यह खराब ना हो, जैसे ही इनका, जैसे यह ब्राउन होने शुरू होंगे, तो फिर हम इन्हें निकाल लेंगे, देखिए, हमारे पिन्विल्स बिल्कुल रेडी हो गए हैं, अब हम इन्हें निकाल रहे हैं, यह देखिए, कितने अच्छे साइन का कलर आए है, यह देखिए, अब हम इन्हें सब को बरतन में निकाल लेंगे, अगर हमारी वीडियो पसंद आई है, तो प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को क्लिक करें, ताके हमारी हर आने वाली वीडियो आपके पास पहुंच आए, अब तक के लिए इतना ही, अला आफिस,